इधर यूपी में बाबा 360 डिग्री खेलते हैं तो उधर सूर्या भी मैदान पर इससे एक डिग्री भी कम नहीं खेलते। चाहे योगी हो चाहे सूर्य, मैदान पर दोनों जब उतरते हैं तो विरोधियों के पसीने शरीर के हर हिस्से से निकलने लगते हैं। जब सूर्या छक्के मारते हैं तो गेंदबाज मैदान से भाग जाते हैं, वहीं जब योगी छक्का मारते हैं तब नेता बाउंड्री से बाहर चले जाते हैं। खेल के मैदान में जब सूर्या बल्ला घुमाते हैं तब वह गेंदबाजों की बैंड बजा देते हैं, वहीं जब योगी आदित्यनाथ बुलडोजर चलाते हैं तब वह बाहुबलियों के छक्के छुड़ा देते हैं। इतने लंबे समय के बाद अब जाकर दोनों एक साथ नजर आए हैं। तस्वीर से साफ दिखता है कि योगी बाबा और Suryakumar Yadav दोनों ही एक दूसरे के साथ हैं। अब तो आलम यह है कि यह तस्वीर देखने के बाद पूरा भारत दोनों का फैन बन गया है। सूर्या के तेज से विपक्षी खिलाड़ियों की आंखें चौंधिया जाती हैं, वहीं योगी को भी देखते हुए विरोधी थर-थर कांपने लगते हैं। अब अटकलें ये लगाई जा रही हैं कि सूर्या और योगी की मुलाकात उत्तर प्रदेश में बवंडर लाने को तैयार है, जिससे विपक्षी खेमा अभी अनजान है और जानकर भी बस मुंह ताकता रह जाएगा। जब योगी और सूर्य की मुलाकात हुई उसके एक दिन पहले वाले मैच में जितनी मुश्किल पिच पर Suryakumar Yadav ने भारत को जीत दिलाई थी, उसी तरह कई बार मुश्किल राजनीति की पिच पर योगी आदित्यनाथ ने BJP को जीत दिलाई है। इसी वजह से दोनों की जोड़ी को लोग काफी पसंद भी कर रहे हैं। तस्वीर में सूर्य मंत्री को गुलदस्ता देते हुए नजर आ रहे हैं। मुख्यमंत्री आवास पर दोनों की मुलाकात हुई, जिसके बाद योगी आदित्यनाथ ने ये फोटो शेयर करते हुए लिखा है, सरकारी आवास लखनऊ में युवा और ऊर्जावान SKY के साथ। सूर्य जब बैटिंग करते हैं तो विपक्षियों को समझ नहीं आता कि बॉल कहाँ डालें। वैसे ही जब बाबा बैटिंग करते हैं तो विरोधियों को यह समझ नहीं आता कि मुद्दा कौन सा उछालें। योगी बाबा आमतौर पर किसी से मुस्कुरा कर नहीं मिलते, लेकिन सूर्या से मिले तो एकदम खुश हो गए। यह कहीं ना कहीं तगड़ा इशारा है जो विपक्षियों को समझना चाहिए। पिछले मैच में जीत दिलाने के लिए Suryakumar Yadav को मैन ऑफ द मैच चुना गया था। वैसे ही योगी आदित्यनाथ को चुनावी जंग में जीत दिलाने के लिए मैन ऑफ द स्टेट यानी मुख्यमंत्री बनाया गया था। अब ये जोड़ी मिलकर क्या करेगी कुछ नया कमाल। सूर्या के बल्ले से जहां ताबड़तोड़ रन बरसते हैं, वहीं बाबा का बल्ला और बुलडोजर जब दोनों एक साथ बरसता है तब अपराधियों की कमर के साथ साथ उनकी सारी अवैध संपत्तियां भी टूट जाती हैं। पूरे उत्तर प्रदेश में जहां भी बाबा का नाम लिया जाता है वहां से अपराधी भाग जाते हैं, और जब खेल के मैदान में जब Suryakumar Yadav का नाम लिया जाता है तो गेंदबाज भाग खड़े होते हैं। दोनों अपने अपने खेल में माहिर हैं। एक को मैच जीतना आता है और दूसरे को चुनाव जीतना, और दोनों ही अपनी टीम के सबसे ज्यादा फेवरेट हैं। तो ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए आप जुड़े रहिए JBT Live के साथ। नमस्कार।